तो हलो गाइस वेल्कम बैक टू रोई ट्राइड चैनल की से चैनल में स्वागत करता है तो गाइस अभी हम जा रहे हैं विष्टुपूर वहां मुझे क्या कम है कि मैं एक हुआ यामा यामा कंपनी का बाइक है एकचा बिडियो बना ने आप लोगोण कोमेंट करते दे कि भया रोउध भहया आप इस देड़ एब जेट एसका वीडियो बनाई है तो आज में वही जा रहा हो फाइनिली और आप लोगों कॉमेंट भी करते थे जल्दी बनाए जल्दी बनाए तो मैंने अगर गिया था सोरूम तो उसके बाइक नहीं आया था गाइस और अभी फिलाल बाइक मुझे लगता आ गिया होगा और आग यह तो चलो देखते कौन कौन सा कलर है क्या कीमत है ओन रोड चम्चेत कुछ हरकन का और देखते इसमें क्या क्या मिलता फीचर्स और क्या क्या पूश में दिखने को मिलता डिफरेंस एब जेड एस से तो चलो चलते हैं और अभी हम सारा सेटी पहुंचने वाले सा तो फाइनली गाइज मैं है पहुंच किया आरेक्स यामा सोरूम और यहीं पर है वो बाइट मुझे लगता आगे आगा होगा कि इसको अगे हम बनाते हैं अंदर जाते हैं यह हमारे यामा सोरूम बिस्टू को चाहिए आप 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 करते हैं अपर वहां पॉलिए अब आपको फोन कर दो था हैं वहां प्रॉजित कर लें गाड़ी आया बूलिए यह वहां अब देखे ने मेरे को पता है कि गारी आगिया हां वहां आप अ अ तो हलो गाइस वल्कम बैक टू रोईत राड़े चैनल पीशे स्वागत करता है आपका रोईत राड़े चैनल में तो दोस्तों हैनिले में आगी है हूँ आपको देखे रहे यामा सोरम एन विश्टुपूर तो आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ सबसे बेस्ट बाइक 2021 का FGS तो यह पीछे आप देख रहे खड़े एंड बुलू कलर में और दो कलर है बिलेक एंड और ओरेंज कलर तो चलो बात करते इसका डीटेल के बारे और क्या इसका फीचर से और बात करते इसका कीमत कीमत तो सबसे है यह मंचा है वीडियो में अज बात करते इडियो को सबसे अगे से ब्रॉं तो यह है आपको दिखंगा della 2021 का new FZX-01 तो ये फाइनली यामा का सोरूल में है और आपको जिस किसी को भी लेना है इस बाइक को टेस्ट राइड एंड इसको आप ले सकते और चला के देख सकते फिर आप ले सकते इस बाइक को आप खरीच सकते तो आप देख सकते आपको दिखा रहा हूँ 2021 का new FZX-01 आप देख सकते इसका तीन कलर आता है तीन कलर में मैं बता रहा होती है ये बूलू कलर है और एकाथ और एकाथ और एकाथ आपको मैड बेलर कलर तो आप देख सकते आप कि तीनों कलर में सबको कौन सा पसंद है आप ले सकता । डाइस और इष भाईक इमło आपको सिंगल चनेल लेसा यह एक्चॉली रेटिरो मॉड्यल है अब दीन उखे करते हैं लुक्स आसो Settings को यह जैए मननने या प्रिछ करतें इंजिन आपको देस्ट में यिसमें आपको पावड मिलता 12.2 इसका बीचपी 7500 इसका आर्पियम है जिसमें आपको मैक्सिम्मप्रक मिलता 13 फोंक कुछ इसका टोर्क है 5500 मिलता आपको तो चलो करीब से मैं आपको दिखाता हूँ, सबसे पहले बात कर लेते हैं, आगे से बात करते हैं, तो आप देख सकते हैं, इसका जो एलेटी हैड लाइट, तो कितना यूनिक लग रहा, कितना अल्गिक लग रहा डिजाइन, आप देख सकते हैं, बहुती बहती बहती न इदे कमाल का लग रहा गाईस, इसका आगे का हेड लाइट और लुक्स, तो आप देख सकते हैं, इसका जो इंजिन का उपर कुछ डिजाइन किया हुआ है, और मुझे इसका सबसे बढ़िया लग हैडलाइट और यार में क्या बोलो सबसे बहती नहीं तो इसमें आपको मिलता रौंड मिलता LED लाइट बीच में मिलता पोरजेक्टर लाइट जिसमें आपको MT15 का लाइट है घज़ आप देख सकते हैं यहाँ आपको बीच में एक लाइट मिलता साingo का साइड में राउंड और ही, कितना फिनिसिंग किया है इसका मेटेर भी बहुत ही फिनिसिंग है, और नीचे आते तो यहां आपको मिलता ABS, तो इसमें आपको सिंगल चेनल मिलता ABS जिसमें आपको सोकर मिलता है इसमें आपसर डर्ण नहीं आता और यहां आपको रबर का फिनिसिंग मिलता जो सेप्टी के लिए सोकर बहुत बढ़िया है साइड में आपको मिलता है यह स्टिकर टायर का बत काता है तो 180-70 का टायर है जो मिलता को MRF का टायर और यह गोटी अला टायर है गया ओफ रोड के ले बहुत ही बढ़िया बाइक है ऐफ रॉका कि लिए सबसेस्ट operators कि इसमां आपको फाइब जिए में देख सकतें इस वाइक का लूकींग और तोबात करते हैं कि टंकी यह आपको मिलता है दस लिटर का तो यहां आपको FZX01 तो टेंकी का एक बड़ डिजाइन देख लिजे तो यहाँ आपको मैट फिनिस मिलता है यह कोबर है और यहाँ 6 नेट है 6 नेट खोलने से यह बाहर आ जाएगा और टेंकी आपको 10 लिटर का मिल जाता है मिटर मिटर यह देखे किस तरह सा यह आपको Bluetooth Connect वाला है यह बाइक तो यहाँ आप देखे सब चीज आपको डिटर से मिलता है नूटेल, बैटरी, एवियेस ट्रीप, किलो मिटर और यह आर प्यम है तो इसमें आपको Bluetooth Connect भी मिल जाता है तो सुच का बारे बात करते हैं अपको तरहा है, इंजिन स्विच, सेलफ प एंड हाई वियम, लो बिउम यह आपको मिलता है इंडिकेटर का होजाएं यहाँ आपको होजाएं तो मैठ फ्निस किया वह पुरा हेंडल और यहां आपको एक चावी मिलता है, चावी का लोग यहां आपको मिलेगा, यहां नहीं, आप देख सकते हैं, यहां है, चावी का लोग आप देख सकते हैं, तो बहुत बैस्ट बाइक है, और सीट बहुत ही कमफर्ट आप देख सकते हैं, कलर भी बहुत अच्छा लग रहा ह एक नमर बाइक है तो पीछे का लुक्स आपको में दिखाता हूं तो पीछे तरफ से कैपसुल का तरह आपको दीख रहा है LED light, fully आपको मिलताँ LED light यहां देख से तरह राउंड सक्किया वह LED light और पीछे ते कुछ इतना खास तो नहीं है लेकिन बढ़ी है और टायर का भात करते तो 140 R70 का टायर है एंड आपको मिलता है MR आपका टायर ओफ रोड के लिए बेस्ट टायर है इसमें आपको चैन कॉबर इस तरह से दिखने को मिलता है पीछे डिस सिंगल चैनल ABS और पीछे एक मोनोशोक सस्पेंशन फुट्रेस में बहुत बढ़ी है गाइस तो आप लोग कॉमेट करना कि आपको यह बाइक कैसा लग रहा है और मुझे तो बहुत बैस्ट लग रहा है मैं आपको दूर से दिखा रहा हूँ एकदम दूर से यह देखिए यूनिक लग रहा है तो यामा सोरूम में आईए और इसका टेस्ट राइट लिजे और भी विष्टुपूर का यामा सोरूम का साक्ची में वह सोरूम बंद हो गया है और इसका बात करते तो मुझे बाइक एक चुली बहुत पसंद है कि आप देखे रहें यह कंफर्ट बाइक है और क्या बोलूं तो यह कुछ यहां आपको मि मिलता इंजिन और यहां इंजिन से में तो यह बेसिक्स मोडर यहां सेंसर लगा हुए और यहां फोट्रेस भी बहुत बढ़िया है तो एप जी एक्सवन का यह बाइक आपको कैसा लगा ज़रूर मुझे कॉमेंट करना तो लुक्स और डिजाइन में क्या मैं बोलू एक नमबर रही है आपको कमेंट करना आपको यह बाइक कैसा लग रहा है मुझे तो अच्छा लग रहा पीछे से भी लुक्स और जहार कंड का तो चलो बात करते हैं इस बाइक के क्या किमात है और तो बाइक का लुक्स डिज तो फिडेंट अभी बात करते हैं मुझ्द्य का बारे मतलब इसका रोकरा कितने कीमत है तो इस बाइक का कीमत है जमसेदपूर जहरकंड का मैं बता रहा हूँ तो इस बाइक का कीमत है वन लाख 47,440 रूपी पतला एक लाख 47,440 रूपया इस बाइक का कीमत है ओन लोट इस जमसेदपू जहरकंड का तो आपको बाइक कैसा लगा बाइक अच्छा लगा तो लाइक पॉमेंट और लगा तो आपको बाइक किसा लगा vibe क्या लगा अगर आपको बाइक अच्छा लगा आपको लेना तो इस्टुपूर्भ का तो सो में आप आ सकते हैं ऑ पर टेस्ट-्राइट कहभी है और आपको बाइक को सारा details भहिया बता देगा इसका मतलब आपको cinnamon या फाइनेस में कि इसका टायर का जो गोटी मुझे बहुत अच्छा लगा तो बस यही था आपको मैं जान करें दिया डिटेल्स तो अच्छा लगा तो लाइक कोमेर्स सेस्क्रप्चर चलते हैं जैहील जैहील भागत